नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका देवगुरु बृहस्पति के ट्रांजैक्शन वाले इस खास कार्यक्रम ज्योतिष जरा हटके में। देवगुरु बृहस्पति 1 मई 2024 को दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट पर कृतिका नक्षत्र के द्वितीय चरण में प्रवेश करेंगे वृषभ राशि में, टॉरस में, और लगभग तेरह महीने का गोचर होता है बृहस्पति का। इसके बाद मई 25 में देवगुरु फिर मिथुन में आएंगे। तेरह महीने का गोचर जैसा हमने बताया लगभग इनका होता है बारह महीने पंद्रह दिन बीस दिन। अब वृषभ राशि में इनका प्रवेश शत्रु राशि में होगा। ध्यान अब दीजिएगा, अब जो मैं बताने जा रहा हूं वो बहुत तार्किक विषय के साथ हम बताएंगे। तो इनकी दो राशियां हैं, एक धनु राशि है, एक मीन राशि है। तो धनु राशि से अगर कैलकुलेट किया जाए तो वृषभ जो पड़ता है ये छठा पड़ता है। तो एक तो अपने घर से छठे में आ गए, धनु से सिक्स हाउस में, और दूसरा जो पहुंचे हैं ये मीन से वो तीसरे में पहुंचे। तो दोनों जगहें जो हैं इनकी जो उपस्थिति है वृषभ में ये बड़ी भयावह है। भयावह कैसे है? छठा भी बुरा होता है, अपने घर से छठे दुश्मन के घर में गए, और राशि भी वहाँ पर वृषभ है जो कि शत्रु राशि है। और दूसरी चीज जो मीन से हम कैलकुलेट करें तो वहाँ से भी तीसरे में है। अब ये स्थितियाँ जो फल है इनका वो क्या रहेगा, आपकी राशि के अनुसार, आपके लग्न के अनुसार कैलकुलेट करिए। और एक ओवरऑल प्रेडिक्शन भी हम दे रहे हैं कि अच्छी स्थिति में तो ये नहीं है। भावात भाव भावात भाव फलम का जो प्रिंसिपल होता है, भाव से भाव का फल अपने घर से कहाँ है, उस अनुसार तो ये अच्छी स्थिति में नहीं है। तो आइए अब हम आपको बताते हैं मेष से लेकर मीन तक इनका प्रभाव क्या रहेगा। दो नंबर में आ गए हैं काल पुरुष की कुंडली में वृषभ राशि, आप लोग कुंडली देख सकते हैं।
अब हम इसका परिणाम बताते हैं। सबसे पहले बताते हैं मेष राशि। मेष राशि के लिए सेकंड हाउस में गए हैं ये, बारहवें के स्वामी होकर के और भाग्य के स्वामी होकर के अनावश्यक खर्च बढ़ा देंगे। परिवार में सेपरेशन, भाई भाई का विवाद, बहन भाई में विवाद, बहन बहन में विवाद, मेष के जितने भी लोग हैं दो चूल्हा होने की संभावनाएं, स्वास्थ्य हानि आठवें भाव पर दृष्टि, दूसरे में बैठ करके पांचवीं दृष्टि से आपके सिक्स हाउस को देखेंगे तो दुश्मनों के अंदर बुद्धि जागृत करेंगे। लॉजिक देखिएगा, तर्क लीजिएगा, समझ में आएंगे हम। तो छठे को देख करके दुश्मनों के अंदर बुद्धि को जागृत कर देंगे। दुश्मन आपका बुद्धिमान होगा भाई, जिसको देखेंगे उसकी बुद्धि तीव्र कर देंगे। तो छठे को देखे तीव्र कर दिए। कर्ज की संभावनाओं को बढ़ा देंगे, छठा भाव कर्ज का भी होता है। सप्तम दृष्टि से आपके अष्टम भाव पर निगाह रहेगा इनका, तो बीमारियां थोड़ी सी बढ़ सकती हैं, शुगर, लीवर, किडनी आदि पर असर करेंगे। सेक्स के प्रति वैराग्य आएगा, वहां से अरुचि जगेगी। अष्टम भाव को देखेंगे तो सेक्सुअल डिजायर कम करते हैं। और नवम दृष्टि से ये आपके टेंथ हाउस को देखेंगे, जहां पर शनिदेव की राशि है मकर राशि, उसको नीच दृष्टि से देखेंगे तो वो भी कार्य क्षेत्र में थोड़ा परेशान करने वाली बात आ जाती है। आपके अंदर कुछ ईगो बढ़ सकता है, बॉस के साथ विवाद की स्थिति आ सकती है, टकराव की स्थिति आ सकती है, कार्य क्षेत्र को प्रभावित करेंगे। तो वृषभ में आकर के इनका जो प्रभाव है वो कई तरह से मेष के लिए हमने बताया। वृषभ राशि आपकी ही राशि में आ गए और नवमेश होकर के आए हैं और एकादशेश होकर के आए हैं, नवमेश कह रहे हैं अष्टमेश होकर के। तो प्रथम दृष्टिया बीमारियों पर खर्च अधिकता, आपके अंदर का ईगो जगना, अचानक से ईगो बढ़ जाना, मानसिक विकार बढ़ना, परेशानियां बढ़ना। पंचम दृष्टि से जो इनकी दृष्टि है, पंचम दृष्टि, वो कन्या राशि को देखेंगे विद्या बुद्धि में वृद्धि, संतान सुख उत्तम, प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता, प्रेम संबंधों का वैवाहिक कन्वर्जन। सप्तम दृष्टि से वृश्चिक राशि को देख रहे हैं, अपने मित्र राशि को देख रहे हैं, यहाँ पर अच्छी स्थितियाँ हैं। विवाह की संभावनाएँ जो अविवाहित हैं, जो पति पत्नी में विवाद था, स्त्री हो या पुरुष हो, अगर वृषभ राशि है और विवाद चल रहा था तो मिल बैठ करके विवाद को सुलझाने का समय आ जाएगा। साझेदारी में कुछ पार्टनरशिप को लेकर के विवाद था तो उसको भी सुलझा लेंगे। नया पार्टनरशिप शुरू हो सकता है, नया पार्टनर खोज रहे थे तो वो मिल जाएगा। पुनर्विवाह की संभावनाएं, वृषभ राशि की महिलाएं, वृषभ राशि के पुरुष जो फिर से शादी करना चाहते हैं डाइवोर्स होने के बाद, या विधवा हैं या विधुर हैं और पुनर्विवाह की संभावनाएं तलाश रहे थे, तो वो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट संभावनाएं बनती हैं। लग्न में बैठे हैं वृषभ के और नवम दृष्टि से आपके जो है नवम भाव को देख रहे हैं। यहाँ पर अधार्मिक बनाते हैं, नीच दृष्टि से देख रहे हैं, तो कुछ ऐसी घटनाएँ घट सकती हैं जो पूजा पाठ से मन उचट जाए, कुछ इस प्रकार की स्थिति आ सकती है। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के द्वादश स्थान पर इनकी उपस्थिति है और सप्तम के स्वामी होकर के गए हैं, तो वैवाहिक जीवन को छिन्न भिन्न करेंगे ये। विवाद बढ़ेगा, हस्तक्षेप बाहरी लोगों का बढ़ेगा, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के चांसेस मिथुन के दोनों पक्षों से बन रहे हैं। तो सप्तमेश होकर के वहां जाना वैवाहिक जीवन के लिए छिन्न भिन्न कर देता है। बाहरी लोगों का भाव है तो वहां पर भी कई प्रकार की दुराव की स्थितियां आती हैं। बाहरी लोग आपको धोखा देने की फिराक में आएंगे, आप आपको झांसे में लेने का प्रयास करेंगे कि अरे यहाँ निवेश कर दीजिए, ये निवेश मैं करवा दूंगा। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ के, ऐसे बहकावे वाली बातों में मत आइएगा, फंसेंगे आप जरूर। यहाँ से पांचवी दृष्टि इनकी जो पड़ रही है जो है मिथुन वालों के लिए, वो पड़ रही है चतुर्थ भाव पर। तो फोर्थ हाउस को देख रहे हैं पंचम दृष्टि से कन्या राशि को, तो माता के प्रति उत्तम स्थिति, घर मकान की उत्तम स्थिति, वाहन बदल सकते हैं, मकान बदल सकते हैं, अधूरे मकान को पूर्ण करवा सकते हैं, प्रसिद्धि बढ़ेगी, पॉलिटिक्स में जो है उनके लिए शुभ स्थिति है।
अच्छा, यहाँ से शत्रु भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं तो ये वृश्चिक को देख रहे हैं यहाँ पर, तो दुश्मन आपकी बुद्धिमत्ता से नतमस्तक हो जाएगा। यहाँ पर जो मेष का था उससे बहुत अलग हट करके मिथुन के लिए बहुत उत्तम परिणाम मिलेगा। मिथुन के लिए बहुत उत्तम परिणाम है, बहुत अच्छी स्थिति पैदा कर रहे हैं, बहुत बुद्धिमत्ता से काम करेंगे आप। दुश्मन धराशायी हो जाएगा, कर्ज से मुक्ति मिलेगी, प्रॉपर्टी सेल होगा और प्रॉपर्टी नई खरीदी जा सकती है। नवम दृष्टि से देख रहे हैं आपके अष्टम भाव को, जहां पर मकर राशि है, तो कई तरह की गुप्त बीमारियां और चिंताएं, वैवाहिक जीवन में विवाद, आप अपने पत्नी अपने पति में अरुचि, जैसा हमने शुरू में बताया बारहवें में बैठ करके भी बुरा किए थे तो आठवें को देख के तो और बुरा कर रहे हैं। अष्टम भाव एक ऐसा भाव है जिसका संबंध अगर गुरु से होता है तो इससे बुरा कुछ नहीं है। ये देखने की निगाह है। गुप्तांगों को कोई मलमूत्र का द्वार कहता है। एक पीला कपड़ा पहनते हैं बाबा जी, हम नाम नहीं लेंगे, बड़ा रील वायरल होता है, मलमूत्र का द्वार कहते हैं, और हम गुप्तांगों को उत्पत्ति का साधन मानते हैं कि सृष्टि की उत्पत्ति होती है। मैं उसमें सौंदर्य देखता हूँ, मुझे वो उसका जो स्वरूप है वो पूजनीय लगता है और किसी को घृणित लगता है। तो ये अपनी अपनी सोच है, मेरी सोच मेरे साथ है। तो विद ड्यू रिस्पेक्ट महात्माओं का हम सम्मान करते हैं, लेकिन उनकी अपनी सोच है, ये अपनी सोच है उनकी। तो गिलास खाली देखें, हम आधा भरा देखें, तो वो हमारी सोच है। तो हाँ, अति सर्वत्र वर्जय, तब कोई 24 घंटा सेक्स के बारे में सोचता रहेगा तो, तो बर्बाद है ना ससुरा, उसकी बात थोड़ी हम कर रहे हैं। लेकिन आप उसको केवल मलमूत्र का द्वार क्यों देख रहे हैं? मैं थोड़ा सा डिफर करता हूँ, मैं मतलब with due respect, I am so sorry Mahatma ji लोग, I am so sorry. और बाकी तो अंदर खाने की कहानी संतोष संतोषी से बढ़कर कौन जानेगा। ज्योतिषी हैं हम, पक पकाने वाले किताबी ज्ञान नहीं है कि चार लोगों ने किताब लिख दिया है। हम शोधी छात्र हैं ज्योतिष के, तो नेत्र हमारे भी हैं, आठवें में शनि राहु हमारे भी हैं। चलिए, आपका खेत आपको मुबारक हो। इसीलिए उज्जर पियर कपड़ा वालों से हमको घृणा आती है, नफरत है ससुरों से, पागल है ससुरे सब साले।
तो बृहस्पति अगर अष्टम भाव से संबंध रखता तो बहुत बुरा होता है, वो गंदा होता है, नहीं रखना चाहिए। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए चंद, जो बृहस्पति का परिवर्तन है एकादश भाव में है, अच्छी स्थिति कही जा सकती है। यहाँ से जो इनकी पहली पांचवी दृष्टि है वो पड़ रही है थर्ड हाउस पर, तो भाई बहन के बीच सौहार्द पैदा करेंगे। हाँ, अगर कोई बड़ा भाई है, बड़ी बहन है, उसके साथ भी बात कर सकते हैं, लेकिन छोटों के साथ सौहार्द करेंगे। सातवीं दृष्टि से ये देखेंगे आपके पंचम भाव को, प्रेम संबंधों में गहराई आएगी, नए प्रपोजल मिलेंगे, विवाह की बात हंड्रेड परसेंट तय होगी, शुभता मिलेगी, संतान का पूर्ण सुख देते हैं, संतान पर प्राउड फील होगा। पंचम पर पूर्ण दृष्टि से देख रहे हैं, सातवीं दृष्टि से, तो संतान की वजह से आपको गर्व महसूस होगा, बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा। और नवम दृष्टि से देख रहे हैं आपके सप्तम भाव को, तो विवाह की संभावनाएं बनाते हैं और वैवाहिक जीवन को थोड़ा सा सुखमय करेंगे। हालांकि नीच दृष्टि से देखेंगे तो जैसे अगर आपकी राशि कर्क है, आप महिला हैं, तो थोड़ा धैर्य रखिएगा, वाणी पर अंकुश रखिएगा। आपकी कर्क राशि है, आप पुरुष हैं, तो आपको भी थोड़ा सा धैर्य रखना होगा। सामने वाले को बोलने दीजिएगा, उस पर गुरु चढ़ेंगे <laughs> गुरु गुरु चढ़ेंगे तो वो अपने आप को बड़ा सिद्ध करेगा, वो अपने आप को अच्छा प्रूव करेगा और गलत संदर्भों में प्रूव करेगा। मतलब वो ऐसे ऐसे कुतर्क देगा कि अब आप कहेंगे कि भैया आप चुप्पे रहो तो ठीक है, हैं? सिंह राशि की बात कर लेते हैं। सिंह राशि वालों के लिए परिवर्तन हुआ है, टेंथ हाउस में आएंगे तो दसम भाव में आकर के आपके लिए बहुत कुछ स्थितियां क्लियर करेंगे। जैसे पहली स्थिति क्लियर करेंगे कि परिवार में पंचम दृष्टि से देखेंगे कुटुंब भाव को, तो जो है सिंह राशि वालों के लिए परिवार में अभिवृद्धि करेंगे, नन्हे मेहमान का आगमन होगा, किसी की शादी होगी, मतलब पारिवारिक सदस्यों की वृद्धि करते हैं। दूसरी चीज़ धन की वृद्धि करते हैं, बैंक बैलेंस बढ़ेगा, कोई संपत्ति बिकेगी, कोई ज़मीन बिकेगा, कोई मकान बिका, कोई वाहन बिका, म्यूचुअल फंड मैच्योर हुआ तो पैसा बढ़ेगा, बैंक बैलेंस बढ़ेगा, एक नंबर का वाइट का। आ, सातवीं दृष्टि से चतुर्थ भाव को देखेंगे तो माता के स्वास्थ्य में शुभता आएगी, वाहन मकान का सुख मिलेगा, प्रसिद्धि बढ़ेगी, नेताओं के लिए बहुत शुभ स्थिति होती है ये, जनता का प्यार मिलता है, लोक समाज में फेम बढ़ता है, स्थिति अच्छी रहती है और अवार्डेड होंगे आप, अवार्ड मिलेगा सिंह राशि वालों को, अच्छी स्थिति रहेगी। नई नौकरी की संभावनाएं बनाएंगे, वाहन सुख, वाहन बदलाव की संभावना बनाते हैं।
चौथे में बैठकर नवम दृष्टि से देखेंगे आपके जो है छठे भाव को, तो गुप्त शत्रु को हावी करेंगे और दुश्मन फ्रंट पे आने के लिए लालायत होगा, दुश्मन आप पर हावी होगा और आपके लिए वो परेशानी का कारण बनेगा। तो गुप्त दुश्मनों से थोड़ा सा सावधान रहना होगा। कन्या राशि की बात कर लेते हैं। कन्या राशि के लिए ये प्रभाव जो बृहस्पति के परिवर्तन का है, ये जो होगा वो आएगा आपके भाग्य स्थान पर। तो यहाँ से सबसे पहले पांचवी दृष्टि से आपकी राशि को देखेंगे तो आपके अंदर दिव्य ज्ञान जागृत होगा, मेहनत का पूरा परिणाम मिलेगा, स्वस्थ रहेंगे, कुछ अज्ञात परेशानियां थीं उनसे आप बाहर निकलेंगे, आपकी पर्सनालिटी में निखार आएगा, अच्छा सोचेंगे। सातवीं दृष्टि से भाई बहनों के भाव को देखेंगे, तृतीय भाव को देखेंगे तो उनके अंदर जो विकार था, जो दोष था, जो दुराव था वो दूर होगा। एक दूसरे के प्रति भावनात्मक रूप से नज़दीकियां बढ़ेंगी, एक दूसरे को समझकर आगे बढ़ने का हौसला आएगा, प्रभाव अच्छा होगा, मतलब सकारात्मक होगा, शुभ होगा। और नवम दृष्टि से पंचम भाव को देख करके विकार लाएंगे, प्रेम प्रेमिका में अलगाव होगा, पढ़ाई ठीक ठीक चलेगी। कुछ ऐसे भाव आएंगे कि तैयारी पूरी है और तैयारी अधूरी रह जाएगी, भाव ऐसा आएगा। नीच दृष्टि से देख करके पंचम को पीड़ित करेंगे। संतान के प्रति थोड़ा सा बच्चे हो सकता है अपने मन के हों, कुछ बच्चों को लेकर के कुछ आपके अंदर दुख बढ़ सकता है, आपके अंदर कुछ भाव गलत आ सकता है कि अरे बच्चे तो ऐसे निकल गए, अब क्या करें, मतलब इस तरह से। हो सकता है बच्चा अपने मर्जी से अंतर्जातीय विवाह कर ले तो आप परेशान होंगे, अगर आप पिता हैं, आप माँ हैं और आपकी राशि कन्या है तो इस प्रकार की स्थितियाँ बच्चों की वजह से आपको शर्मिंदा होना पड़ सकता है, बच्चों की नीचता जागृत हो सकती है। बृहस्पति नीच दृष्टि से देख रहा है। तुला राशि की बात करें तो तुला राशि वालों के लिए देवगुरु का ये परिवर्तन अष्टम भाव में होगा, जहां से पंचम दृष्टि से ये पहले आपके द्वादश भाव को देखेंगे। तो एक तो अष्टम भाव में आकर के स्थान हानि कर रहे हैं तो तमाम प्रकार के गुप्त रोग वगैरह दे सकते हैं, लीवर वगैरह की प्रॉब्लम हो सकती है, मोटापा एकदम से बढ़ने लग जाएगा। बाहरी लोगों को आपकी मदद के लिए आगे आने का मौका मिलेगा। जो बाहरी लोग हैं द्वादश स्थान पे देख रहे हैं, आपके तन का व्यय नहीं होगा, आपके बीमारियों पर ये अंकुश लगाएंगे और बीमारियों को वहीं रोक देंगे और उससे आगे आपको बढ़ने नहीं देंगे।
सातवीं दृष्टि से सेकेंड हाउस को देख करके बड़ी अच्छी स्थिति पैदा करते हैं, कुटुंब में वृद्धि करते हैं, नई बहू आ सकती है, नया बच्चा जन्म ले सकता है, ये सब संभावनाएं होती हैं। धन की स्थिति अच्छी रहेगी, वाणी पर आपके ओज आएगा, वाणी का जो प्रभाव है वो सकारात्मक होगा। और जो है चतुर्थ भाव को देखेंगे ये यहाँ से नवम दृष्टि से, तो चतुर्थ भाव में जो राशि पड़ती है तुला के लिए वो है मकर राशि। तो माता के स्वास्थ्य की चिंता, माता की हानि, माता का क्षय, जमीन विवाद, वाहन दुर्घटना आदि की संभावनाओं को बनाते हैं। वृश्चिक राशि आपके सप्तम भाव में विराजमान हुए हैं और पंचम दृष्टि से आपके लाभ स्थान को देख रहे हैं। आपके पंचमेश हैं और लाभ को देख रहे हैं, तो बड़ा आइडियल स्थिति है, बहुत उत्तम स्थिति है। वृश्चिक राशि एक ऐसी राशि है जिस पर इनका मतलब कहीं से नुकसान नहीं दे पाएंगे ये तीनों दृष्टियों में। तो पंचम दृष्टि से स्थिति बड़ी अच्छी कर रहे हैं, बहुत अच्छी स्थिति कर रहे हैं, लाभ के कई साधन बन जाएंगे। धार्मिक कार्यों में रुचि जगेगी, धार्मिकता से लाभ मिलेगा, वाणी में आपके दम आएगा, जोश आएगा, प्रभाव बढ़ेगा। आपकी राशि को देख रहे हैं, आपके अंदर व्यक्तित्व तो आपका निखरेगा, परिष्कृत होगा, परिमार्जित होगा, आपका सम्मान बढ़ेगा, अवार्डेड होंगे आप, कई जगह आपको अवार्ड मिलेगा, आप ऑनर्ड होंगे और आपको लोग ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे, आपके, आपके, आपकी बातों का प्रभाव लोगों पर पड़ेगा, मतलब आप लोगों को, आपको लोग सुनेंगे और उसको समझेंगे भी। नवम दृष्टि से आपके तृतीय भाव को देखेंगे और तृतीय भाव को देख करके छोटे भाई बहनों के साथ कुछ विवाद बढ़ सकता है और बड़े हैं तो उनका प्रभाव अच्छा रहेगा। धनु राशि, धनु राशि की बात करें तो यहाँ पर जो है जो बृहस्पति की स्थिति है वो छठे भाव में जा रही है और छठे भाव से शत्रु, कर्ज, बीमारी, तो पहली पांचवी दृष्टि से ये जो है टेंथ हाउस को देख रहे हैं, तो आपके कार्य क्षेत्र में कई तरह का उतार चढ़ाव बढ़ा देंगे। मन कम लगेगा काम में, कई तरह से परेशानियां बढ़ेंगी, उतार चढ़ाव बढ़ेगा और आपके द्वादश स्थान को देखेंगे तो विदेश से लाभ मिलेगा, विदेशी लोगों से लाभ मिलेगा, विदेश जाने के अवसर मिलेंगे, विदेश में कार्य क्षेत्र नौकरी आदि में वृद्धि होगी। विचार कर रहे होंगे तो उसके लिए आपको विचार आगे बढ़ाना होगा। चीज़ें बड़ी अनुकूल रहेंगी, बहुत सकारात्मक होगा, सब कुछ बहुत शुभ रहेगा। और द्वितीय भाव को देखेंगे तो कर्ज बढ़ाएंगे, खर्चा बढ़ाएंगे, बैंक बैलेंस शून्य करेंगे, परेशानियां बढ़ाएंगे, स्थिति कई तरह से आपको कष्ट में डाल रहे हैं, नुकसान बहुत ज़्यादा होगा। मकर राशि पंचम में आए हैं, द्वादशेश होकर के अच्छी स्थिति है। धन की वृद्धि, लाभ की वृद्धि, शिक्षा की वृद्धि, सर्टिफिकेट की वृद्धि, धर्म की वृद्धि। नवम भाव को देखेंगे, कन्या राशि को, वहाँ पे भाग्य स्थान को देखेंगे, बहुत अच्छी स्थिति है ये। धार्मिक यात्राएं कराएंगे, बहुत सारी धार्मिक यात्राएं कराएंगे। लाभ स्थान को देखेंगे और लग्न को देखेंगे, थोड़ा सा हेल्थ इशू आ सकता है। लग्न को देख करके, मकर को देख करके हेल्थ इशू आ सकता है। तन क्षय, द्वादश का स्वामी होकर नीच का, नीच दृष्टि से देखेगा तो तन क्षय होना तय है, नुकसान दे सकते हैं, कुछ बीमारी, कुछ इस तरह से दिक्कतें, शरीर पे खर्च बढ़ सकता है। कुंभ राशि चतुर्थ भाव में आए हैं तो पंचम दृष्टि से अष्टम भाव को देख रहे हैं, तो पति पत्नी के बीच कुछ दिक्कतें, परेशानियां, जमीन जायदाद में विवाद, माता के स्वास्थ्य की हानि। सप्तम दृष्टि से कर्म क्षेत्र को देख करके उत्तम स्थिति पैदा कर रहे हैं। नया काम मिलेगा, नया व्यापार बढ़ेगा और बॉस के साथ बहुत अच्छा संबंध हो जाएगा, मधुर संबंध हो जाएगा। बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे, परिस्थिति बहुत अच्छी बनेगी आपकी बॉस के साथ। तो ये बहुत अच्छी स्थिति एक पैदा कर रहे हैं, जो कि मित्र दृष्टि से देख रहे हैं, सप्तम भाव को बहुत अच्छी स्थिति से देख रहे हैं। और मकर राशि को देखते हैं नवम दृष्टि से तो वो मामला थोड़ा सा गड़बड़ करते हैं द्वादश स्थान को, तो गुप्त दुश्मन और विदेश में रह रहे लोगों के लिए स्वास्थ्य हानि, अचानक धन खर्च और कुछ पुलिस कोर्ट कचहरी भी पैदा कर सकते हैं। अंतिम राशि मीन की बात करें तो यहाँ पर आ गए हैं तृतीय भाव में पंचम दृष्टि से आपके सेवेंथ हाउस को देख रहे हैं, विवाह की संभावनाएं बनाएंगे। अविवाहितों के लिए विवाह की संभावनाएं बनती हैं। पत्नी और पति के बीच जो विवाद चल रहा होगा उसमें छुटकारा मिलेगा, उससे मुक्ति मिलेगी, चीज़ें अच्छी होंगी। और नवम दृष्टि से, सप्त, सप्तम दृष्टि से देखेंगे आपके जो है धर्म स्थान को, भाग्य स्थान को। लग्नेश हैं, आपकी ही राशि के स्वामी हैं और भाग्य को देख रहे हैं, तो निश्चित रूप से भाग्य को बलवान करते हैं। धार्मिक यात्राएं होती हैं, अतीन्द्रिय ज्ञान की प्राप्ति होती है, मित्र अकस्मात मदद के लिए आगे आते हैं। और जो है नवम दृष्टि से जो है आपके लाभ स्थान को देखेंगे, हालांकि वहाँ नीच दृष्टि से देख रहे हैं, तो थोड़ा सा लाभ को प्रभावित करेंगे। काम तो बढ़ेगा लेकिन पैसा कम आएगा। लाभ स्थान को देखते हैं तो ज्ञान ज़्यादा देते हैं, धन का लाभ कम होता है। तो ये चीज़ें थोड़ी सी कष्ट में आती हैं, कष्टित करती हैं, तो इस चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है। अच्छा, उपाय क्या करना है तुला आदि वालों के लिए, तो हल्दी जल में डाल के नहाइए और हल्दी का तिलक करिए, बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, चीज़ें सब बहुत अच्छी रहेंगी, शुभ रहेंगी। धन्यवाद, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। और हाँ, मिलने के लिए डेट देख लीजिए, कहाँ कब मुलाकात कर सकते हैं। धन्यवाद। आचार्य संतोष संतोषी के आगामी कार्यक्रम लखनऊ 4-5 मई, 6 मई से आप आचार्य श्री से गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। इंदौर 20-21 मई, पुणे 22-23 मई, मुंबई 25-26 मई, राजकोट 27-28 मई, अहमदाबाद 29-30 मई, उदयपुर 1-2 जून। इन तारीखों के अलावा बाकी तारीखों में आप गाजियाबाद मिलने का समय ले सकते हैं। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर्स हैं nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero four four seven zero zero zero. आप इन नंबर पर अपना नाम और शहर का नाम लिखकर व्हाट्सएप करते हैं। धन्यवाद।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।